दोस्तो आज इस वीडियो में जानेंगे OnePlus 12R के बारे में इस फोन को 23 जनवरी को इंडिया में लॉंच किया जाएगा और इसकी इंडियन प्राइजिंग भी बाहर आ चुकी है तो दोस्तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बात करें इसके लुक्स एंडियाइन के बारे में तो फोन का डिजाइन प्रिवियस डिजाइन की तरह ही रहने वाला है सरकल कैमरा मड्यूल देखने को मिलेगा साइड में मेटल फ्रेम दिया जाने वाला है यह फोन 8.8 mm की थीकनेस एंड 207 गराम के वेट के साथ मिलने वाला है डिस्पले की बाग करें तो इसमें हमें 6.78 इंच की 1.5 के रेशन वाला एक कर्व OLED 80 LTPO डिस्पले मिलने वाला है इसका रिफ्रेश रेट 120 हर्जे और यह डिस्पले परो HDR को भी सपोर्ट करने वाला है बाकी इसमें हमें 1600 nits का पीक ब्रैटनेस मिलता है इसमें आपको ओर्निंग गोरिला ग्लास विक्टर 2 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है और यह डिस्पले 12-bit HDR10 प्लस और डॉल्वी विजन को भी सपोर्ट करता है कैमरे की बात करें तो इसमें हमें triple camera का setup दिया गया है जहाँ पे 50MP का main camera दिया गया है with OIS जो Sony का IMX 890 sensor होने वाला है बाकी 8MP का ultra wide sensor and 2MP का depth sensor दिया गया है फ्रंड की बात करें तो फ्रंड में 16MP का center पंचल वाला camera दिया गया है performance की बात करें तो ये phone snapdragon 8 Gen 2 वाले flexi processor के साथ आने वाला है जिसकी अंदुदू score 1.2 million के आसपास देखने को मिलता है यानि की आप इसमें heavy से heavy game भी प्ले कर पाऊगे without lagging के साथ and ये phone Adreno 740 graphic को support करता है यानि की graphic भी तगडी देखने को मिलेगी बैटरी की बात करें तो इसमें हमें 5500 mh की बड़ी सी बैटरी देखने को मिलती है और इसे charge करने के लिए 100 watt का fat charging का support दिया गिया है other specs की बात करें तो इसमें हमें dual studio speaker with Dolby Atmos के साथ in display finger fit, alert slider and IR blaster मिलने वाला है बात करें इस phone के engine pricing की तो यह phone 8188 GB के variant से देखने को मिलेगा जिसकी price हमें इंडिया में 41.999 रूबिस देखने को मिलेगा और इसके higher variant की बात करें तो इसकी higher variant 16.56 GB होने वाला है जिसकी price 44.999 रूबिस देखने को मिलेगी तो दोस्तों यह थे OnePlus 12 के कुछ confirm detail मिलते हैं दोस्तों next वीडियो में